दिल्ली से राज्यसभा की तीन सीटों के लिए 19 जनवरी को चुनाव होने हैं। आम आदमी पार्टी ने इसमें संजय सिंह और एनडी गुप्ता के अलावा swati maliwal को भी उम्मीदवार बनाया है। सोमवार को तीनों ने नामांकन पत्र दाखिल कर दिया है। एएपी के सभी उम्मीदवारों का निर्विरोध चुना जाना लगभग तय है। swati maliwal अब तक दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष थीं। राज्यसभा का उम्मीदवार बनने के ऐलान के बाद swati maliwal ने हाल ही में अपने पद से इस्तीफा दिया था। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष रहते हुए वह बेहद मुखर रहीं। उनके कार्यकाल में महिलाओं के हर बड़े छोटे मुद्दे को लेकर आवाज उठाई गई। लोकसभा चुनाव से पहले swati maliwal को राज्यसभा उम्मीदवार बनाकर एएपी ने बड़ा दांव खेला है। आइए यहां समझते हैं कैसे। दिल्ली महिला आयोग की अध्यक्ष के तौर पर swati maliwal ने जबरदस्त काम किया। इस दौरान वह बेहद मुखर रहीं। उन्होंने हर छोटे बड़े मसले पर महिलाओं की आवाज बुलंद की। इसने महिलाओं के बीच swati maliwal की अलग ही पहचान बनाई। कोई नेता मंत्री न होते हुए भी मालीवाल आज जाना पहचाना चेहरा है। खास तौर से महिलाओं के बीच उन्हें बहुत पसंद किया जाता है। हाल में हुए राज्य विधानसभा चुनावों में महिलाएं अपनी ताकत का नमूना पेश कर चुकी हैं। तीन राज्यों में बीजेपी की शानदार जीत के पीछे महिलाओं के वोट बड़ा फैक्टर बने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ बीजेपी लगातार महिला वोटरों पर फोकस बनाए हुए है। जाति जनगणना के उठ रहे सियासी तूफान तक को पीएम ने महिलाओं के जरिए शांत कर दिया। उन्होंने चार जातियों में गरीब, युवा और किसान के साथ महिलाओं को भी जगह दी। swati maliwal के जरिए लोकसभा चुनाव से पहले एपी भी अब उसी दिशा में आगे बढ़ी है। यह कदम एपी के लिए माहौल बनाएगा। उसकी ईमेल बिल्डिंग के लिहाज से भी यह पार्टी का सधा हुआ फैसला है। दिल्ली में मुख्यमंत्री arvind kejriwal के बाद आतिशी एएपी की सबसे कद्दावर नेता हैं। किसी भी अन्य मंत्री के मुकाबले उनके पास सबसे ज्यादा विभाग और मंत्रालय हैं। आज की तारीख में आतिशी दिल्ली में एएपी की सबसे बुलंद आवाजों में से एक हैं। वह पूरी मजबूती और धड़ल्ले से पार्टी का पक्ष रखती हैं। एएपी चाहती है कि संसद में भी उसकी आवाज और ज्यादा सुनाई दे। संजय सिंह और राघव चड्ढा के साथ मिलकर swati maliwal में वह दमखम है जो इस काम को अंजाम दे सकती हैं। महिला होने के नाते swati maliwal संसद में आतिशी वाली कमी को पूरा कर देंगी। swati maliwal के साथ कई बातें जुड़ी हैं। मुखर होने के साथ उनकी छवि भी बहुत सकारात्मक है। डीसीडब्ल्यू चीफ रहते हुए उन्होंने महिलाओं के मसलों पर शानदार काम किया है। उनकी इस इमेज का आम आदमी पार्टी को ओवर ओवरऑल फायदा मिल सकता है। swati maliwal ने देश के अलग-अलग हिस्सों में महिलाओं पर अत्याचार के खिलाफ 2018 में अनशन शुरू किया था।